नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है डॉक्तर मीलम शर्मा. इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे की इसोफैक दी कैपसूल का उप्योग किन कंडिशन्स में किया जाता है. इसोफैक दी कैपसूल को कैसे लेना चाहिए? और इसोफैक दी कैपसूल की वज़से क्या साइड इफेक्स हो सकते हैं? इसोफैक दी कैपसूल पेट में उत्पन होने वाले एसिट की मात्रा को कम करता है. इसोफैक डी कैपसूल का उप्योग पेट में जलन होने पर, पेट में गैस बनने पर, बधजमी होने पर, खटी दकारे आने पर, सीने में जलन होने पर और पेट में अलसर होने पर इसोफैक डी कैपसूल का उप्योग किया जाता है जैसे दर्द को कम करने के लिए उपयोग की जाने वाली दवाओं की वज़ा से पेट में जलन, पेट में दर्द या पेट में अलसर हो सकती है इसलिए इन side effects को रोकने के लिए भी आपका Dr. Isofagd D capsule को दर्थ की दवाओं के साथ लेने की सला दे सकता है ज्यादातर एंटिबायोटिक दवाओं के सामान्य side effects में उल्ती आना, उल्ती आने का मन होना और पेट में गैस बन सकती है इसलिए एंटिबायोटिक दवाओं की वज़े से ये side effects ना हो इसलिए आपका Dr. Isofagd D capsule को एंटिबायोटिक दवाओं के साथ भी लेने की सला दे सकता है इसके अलावा Isofagd D capsule का उप्योग पुछ medical conditions जैसे gastric ulcer, acid reflux और Jolinger-Ellison syndrome को treat करने के लिए भी किया जाता है Jolinger-Ellison syndrome एक ऐसी स्थिती है जिसमें पेट में acid का उत्पादन बहुत अधिक होता है Isofagd D एक brand name है Isofagd D capsule के अंदर दो दवाओं का combination होता है Isofagd D capsule के अंदर salt composition इसो में prajol और domperidone होता है दोस्तों अगर आपको वीडियो पसंद आ रहा है तो कृपया वीडियो को लाइक करना न भूले अब हम discuss करेंगे कि Isofagd D capsule की वज़से क्या side effects हो सकते हैं वैसे तो ज्यादातर व्यक्तियों में Isofagd D capsule की वज़से कोई side effects नहीं होते हैं लेकिन कुछ पसंद व्यक्तियों में Isofagd D capsule की वज़से कुछ सामान्य side effects हो सकते हैं जैसे पेट में दर्द, पेट से गैस निकलना, मुमें सूखापन, सिरदर्द, शरीर की मास्पेसियों या जोडों में दर्द होना, चक्कर आना वद्दस्थ होने की समस्या हो सकती हैं इसके अलावा Isofagd D capsule की वज़से कुछ व्यक्तियों में कब्स की समस्या भी हो सकती हैं लंबे समय तक Isofagd D capsule का सेवन करने से यानी कई महीनों या कई सालों तक Isofagd D capsule को लेने से शरीर में विटामिन C, विटामिन B 12, कैल्शियम, आइरन और मैगनीशियम की कमी हो सकती हैं इसलिए डॉक्तर की सलाह के बिना Isofagd D capsule को दो सफता से अधिक नहीं लेना चाहिए लंबे समय तक या दिन में कई बार Isofagd D capsule को लेने से ऑस्टियोपोरोसिस होने का जोखिम अधिक हो जाता है ऑस्टियोपोरोसिस होने पर शरीर की हड्डिया बहुत ही कमजोर वा अंदर से खोखली हो जाती है Isofagd D capsule की वज़से ऑस्टियोपोरोसिस तभी होता है जब Isofagd D capsule का सेवन लगातार एक साल या उससे अधिक समय के लिए किया जाए अगर आप दिन में कई बार या लंबे समय से Isofagd D capsule को ले रहे हैं तो आपको कैल्शियम और विटामिन D के सप्लिमेंट्स डॉक्टर की सलाह के अनुसार लेते रहना चाहिए ताकि ऑस्टियोपोरोसिस होने के जोखिम को कम किया जा सके या आपको कैल्शियम से भरपूर खाद्य पदार्थों का सेवन भरपूर मात्रा में करना चाहिए और विटामिन D के लिए हर रोज 10 से लेकर 15 मिनिट सुबह की धूप में बैठना चाहिए अब हम डिसकस करेंगे की इसोफैक D कैपसूल को कैसे लेना रेक्मेंडेर होता है 18 वर्ष से अधिक उम्र के ज्यादातर व्यक्तियों को डॉक्तर इसोफैक D कैपसूल को दिन में एक बार और सुबह खाली पेट लेने की सला देते हैं इसोफैक डी कैपसूल को खाना खाने से कम से कम एक घंटे पहले लेना चाहिए। इसोफैक डी कैपसूल की खुराक उम्र, शरीर के वजन और बीमारी की गंभीरता के आधार पर कुछ व्यक्तियों में इससे अलग भी हो सकती है। इसलिए आपको इसोफैक डी कैपसूल को लेने से पहले डॉक्टर से परामर्ष लेना चाहिए। इसलिए डॉक्तर की सलाह के बिना प्रेगनेंट महिलाओं और स्तन्पान करा रही महिलाओं को इसोफैक डी कैपसूल को नहीं लेना चाहिए। विडियो को देखने के लिए आपका धन्यवाद अगर आपको विडियो पसंद आया तो प्लीज विडियो को लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, और अगर आपका इसोफैक डी कैपसूल से संबंधित कोई प्रश्न है तो आप कमेंट करके पुछ सकते हैं।